हाई शौर अधिसाड और अगें बैक विद अनदर होट दिल इन वेरे डिमांडिंग लोकेशन इन वेरे डिमांडिंग सोसाइटी विविव तोटल फ्रेश कंस्ट्रक्शन और गुड अमनिटी इस विद एक्सलेंट कनेक्टिविटी आप में से बहुत से लोग इस सोसाइटी से रूबरू होंगे और बहुत लोग समझ गये होंगे इस पे मैंने दो-तिन यूनिट्स अलड़ी पोस्ट की हैं जो कि सोल्ड आउट हो चुकी अगीन इस सोसाइटी में एक अच्छी डील आई है टू बीच के फ्लैट विडबल कवर्ड कार पार्किंग जो यूनिट का फ्लोर है वो भी मोस्ट डिमांडिंग है बिलोग टैन अगर आप रेंटल परपस मतलब इन्वेस्टमेंट के लिए देख रहे हैं तो बहुत अच्छा रेंटल आ जाता है बात करें सोसाइटी की सोसाइटी फ्रेशली कंस्ट्रक्टिड सोसाइटी है जिस टावर में यूनिट अवलेबल है वो भी टोटली फ्रेशली कंस्ट्रक्टिड है सामने जो आप एरियास देख रहे हैं यहां पर टोटली ग्रीन एरिया मैंटीन किया जाएगा बात करें पूरे सोसाइटी की तो आपको नैचिरल ग्रीन ब्यूटी हर जगा देखने को मिलेगा सामने बच्चों का खेलने का एरिया है किट्स प्ले एरिया बजूरे लगे हैं बच्चे खेल रहे हैं काफ़े नजया कर रहे हैं बात करें अपार्टमेंट के अपार्टमेंट की एक डिटेल में वीडियो के मिड़् में बताते रहता हूं वीडियो को एंड तक देखिए वरना बहुत कुछ मिस्स कर जाएंगे एंड अगेन एक उपार्चुनिटी आपके हाँ से निकल जाएगी अपार्टमेंट आता है वो जिस्ट बगल में आता है स्टेयर केस के मतलब आप टावर के कोने का भी यूनिट बोल सकते हैं आव एंट्री करते हैं और सामने एंट्री करते ही आपको मिलेगा एक बड़ा सा ड्रॉइंग स्पेस जो कि एटेच है किचन से और सामने आप अपना सोफा वेगर लगा के काफी बड़ी है ड्रॉइंग एरिया बना सकते हैं यह जो एरिया है आपका इसे आप डाइनिग एरिया यूज़ कर सकते हैं जो आपको सामने स्पेस दिख रहा है और सामने आप देख सकते हैं हमारे ड्रॉइंग एरिया से अटेच है बालकनी फॉर प्रॉपर वेंटिलेशन और सनलेट जो की इधर हरदम मिलता है और नाव गॉइंग टू किचेन एरिया तो चलिए मैं आपको बता दूँ यह जो अपार्टमेंट है हमारा सेमी फॉर्निस अपार्टमेंट है जिसमें आपको बेसिक एमिनिटी अलएडी कंप्लीट करके दी जा रही है अब सामने देख सकते हैं आरो लगा हुआ है इसमें अलएडी किचेन का वुडन वर्क पूरा कंप्लीट है सेनिटरी वर्क पूरे घर का कंप्लीट है बात करें किचेन में तो किचेन में आपको वुडन वर्क वगारा कंप्लीट करके दी जा रही है और केबिनेट्स वगारा टोटली कंप्लीट करके दी जा रही है देख सकते हैं आप बिल्कुल नियू है अपार्टमेंट के अंदर सब कुछ नियू और फ्रेश है यूटेंसिल्स वगरा रखने के लिए सारे केबिनेट्स वगरा बनाए गए है और सामने आप देख सकते हैं ये हो गया हमारा वेंटिलेशन और सुनलेट के लिए जो कि आपका बालकनी सेटेश्ट है मतलब आपको कीचन में प्रॉपर वेंटिलेशन मिलने वाला है और सुनलेट प्रॉपर आने वाली है तो चलिए बात कर लेते हैं इसके साइज का तो इसका जो साइज है हमारा 1040 स्कौर फिट टू बीच के अपार्टमेंट अब हम चलते हैं अपने बालकनी की तरफ जो कि ड्रंक डाइनिंग सेटेश्ट है यहाँ पर एक छोटा सा डाइनिंग भी बना सकते हैं आप यह ग्लास के विंडोस दे गए हैं काफी प्रीमियम क्वालिटी के आप बालकनी का स्पेस देश सकते हैं काफी स्पेसियस बालकनी दी जा रही है आपको जहां पर एक छोड़ा सा गार्डन में अजरा भी बना सकते हैं और जो इसका फेसिंग है अपार्टमेंट का वह आता है आपका पूल फेसिंग बालकनी हमारी काफी स्पेशियस है और आप अपार्टमेंट की कंडिशन देख सकते हैं बिल्कुल फ्रेश सामने आपको कुछ यह भी मिलेगा अभी फिलाल चीज़े अंडर कंस्ट्रक्शन में है तो आपको और लग रहा होगा यहाँ भी आपको स्विमिंग पूल आने वाला है और सामने के टावर जल्दी कंप्लीट होने वाले है और कुछ टावर का पोजिशन भी देना स्टार्ट कर दिया है और सामने जो स्पेश दिखा था खाली वो आपका पूरा ग्रीन एरिया होगा अब बाट करें वाश रोम के अंदर तो सारी बेसिक चीजे कंप्लीट करके दी जारी है लाइक सेनेटरी वर्क्स एवन एग्जॉस्ट फैन भी लगा हुआ है और वाश रोम का साइज भी काफी स्पेशियस है अब हम चलते हैं अपने विंडो की दरफ और आप विंडो देख सकते हैं इसके पीछे भी एक छोटा सा बालकनी दिया गया है यहां से आपको सुनलाइट और वेंटिलेशन प्रॉपर आने वाली है नीचे जो विंडो ग्लास दी गई है वो आपको विंडो एसी लगा सकते हैं इसके अंदर अब मोविंग टिवर्ड सेकंड एंड मास्टर बैडरूम चलिए एक और चीज़ बताते हैं आपको फ्लोर इसका वो है आपका सेवंथ फ्लोर मतलब ज्यादा उपर नहीं जो मोस्टली फैमिली के दोबारा प्रेफर किया जाता है और करेंटली वी एर इन सेकंड वोश रूम ऑफ और मास्टर बैडरूम और सेकंड रूम बेसिक एमिनिटी सारी कंप्लीट है इसके अंदर सेनेटर वर्क प्रॉपर दिया गया है एक्जास्ट प्रॉपर दिया गया है मतलब आपको कुछ कराने की ज़रूत नहीं है इस पैस देख सकते हें काफी सüğयस हैं और सामने आपको इक袋 प preventing अबहराँ विठर सब्सक्राइड 될ा आठीर नहीं नहीं जडर्यसfleं आपको प्रॉपर सुंड़ और सब्सक्राइबं कृदर सेकंड बैडर्रूं सारे गर के अंदर ये देखे इसका फॉर्स बाल करनी था जो आपका किचन सेट है इस था और ड्राइंग एरिया टू और आज यू कें सी पूरे टावर के अंदर एवन पूरे सोसाइटी के अंदर जिन टावरों को पोजिशन दे दिया गया है उसमें 99% लोग रह रहे हैं बात करें वीउ की तो आप सामने वीउ देख सकते हैं स्विमिग पूल वीउ आने वाला है और सामने आप भटो खाली स्पेस पूरे नी रह ने वाल है विद नीचूरल प्लांट्स तो चलिए बात करतें सोसाइटी की कररंटली अभी हर है गॉर सिटेट टू फॉर्टिंथ है वेन्यू जो की गॉर की नियूली कंस्ट्रक्टिड सोसाइटी है एंड इसकी कनेक्टिविटी चार मूरती से एंड गाजियबाद डैली अंत्यार से काफी बैतरी नहीं है टावर के नीचे ही आपको क्लब हाउस मिल जाता है जो की की बैतरी न ड्रीन एरिया मिलने वाला है बात करें फ्लोर की वह भी बिलो टैन है ज्यादा उपर भी नहीं है रिकंस्ट्रक्शन भी बिल्कुल फ्रेश है लेयाउट आपने देखे लिया काफी स्पीशियस अपार्टमेंट है बात करें कनेक्टिविटी की वह भी काफी जिसमें आपको दो कवर्ड कार पार्किंग मिल रहा है अगर अपार्टमेंट अच्छा लगा एंड यू वांट टो ग्रैब दिस अपॉर्चिनिटी करनले डीम उस ऑन इंस्टाग्राम और मेल उस अस सून अस पॉसिबल बिकॉज आई कांट कमिट की यूनिट कब तक रु है एंड वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज सस्क्राइब करें लाइक करें कमेंट करें शेयर करें मिलते हैं नए वीडियो में नए हाट डील के साथ अब तक लिए बाई लव यू आल टाडा